प्रदेश अध्यक्षे करण महरा ने की प्रेस वारता इस दोरान प्रदेश अध्यक्ष प्रदेश महमंत्री प्रदेश प्रवक्ता समेत कई कारेकरता मौझूद रितु खंडूरी के बयान पर कॉंग्रेस ने खड़े की सवाल सधन की गारवाही खत्म होने के बाद रितु खंडूरी ने कहा था कि जितना बिजनेस होगा उसी क्याधार पर सत्र आहूँच किया जाता है सत्र शुरू होने से पहले ही मैंने कहा था कि रण छोड़ पार्टी की सरकार है प्रदेश अध्यक्ष सदन के दौरान विपक्ष द्वारा उठाये गए मुद्दे जैसे की अंकिता भंडारी के रण लेगी हत्यकान बदहाल कानून व्यवस्ता बेरुजगारी पलायन के मंत्री को दिल्ली के अंसिरी जाना जरूरी लगा करण महरा मसदन के दौरान जिस बिल पर चर्चा होनी थी उसको 20 घंटे पहले विधायकों के सामने रखा जाता है लेकिन ऐसा नहीं मैंने सत्र सुरू होने के पहले शायद आपी से बात हुई थी मैंने पत्रकारों के से एक पास किये है हंगामे में विधायकों को जो प्रस्ताव पास किये उनकी प्रतिया पहले नहीं दीगी जो 24 घंटे पहले दी जानी चेह थी स्टेडी के लिए और रितु घंडिरुजी का ये बयान की बिजनस नहीं था और हम जनता के धन का दुरूपयोग नहीं करना च पांस दिन का सत्र आपना आउध क्यों किया सरकार ने बिजनस क्यूं नहीं लाई क्यों आप अनुपूर्ण बजट लेके आए जब आपका टोटल जो पिसला बजट पास वा था उसका आपने साड़ परसेंट पैसा खर्च किया था उसके बाद भी आप अनुपूर्ण चल सकता था, 14 विदेक, तो ये जंता को भर्माने की कोशिश ना करें, हर चीज मैं राजनीती नहीं करनी चाहिए, आप पार्टी का फेस बर्चाने के लिए नहीं हैं, आप विधानसभा की अध्यक्स हैं, रितू खंडूरी जी को अंकीता को न्याय दिलाने के लिए लड़न प्रेसला देगी, जिससे विए पी का नाम जागरत हो, पता चल सके, उस अधिकारी के खिलाब कारवाई करेगी, जिसने आपके सामने, हमारे सामने वीडियो प्रस्तुत किया, क्या हमको फॉरंसिक जांज के लिए हमने जरूरी तथि जुटा लिये हैं, और कोर्ट में एफ काश्वसन की उमीद थी, कि इतनी लचर कानून व्यवस्ता में, जिसमें आतमकवादी पकड़े जा रहे हैं, अंकिता के केस मिटाए जा रहे हैं, वी आईपी को बचाया जा रहा है, यूपी की पुलिस इंटर्वीन कर रही है, एक तरफ प्रेम चंजी के भाई के यहां ड हमको लगा था, उसकी घोशना हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ, हम सोच रहे थे, कि उजो चार साल की बच्ची मरी, उसके लिए कुछ नहीं होगा, हम सोच रहे थे,